हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है Laxmi kitchen में एक नए वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं tinde ki sabji. तो देखिए फ्रेंड्स, tinde ki sabji के बनाने के लिए हमने सबसे पहले यहाँ पर टिंडे ले लिए जिनको हमने अच्छे से धो लिया है और तीन हमने टमाटर कट कर लिए हैं, ले लिए हैं। तो अभी इनको हम कट कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इनको कट कर लिया है और टमाटर और प्याज हरी मिर्ची का हमने एक दरदरा सा पेस्ट तैयार कर लिया। आप देख सकते हैं एकदम बारीक बारीक चॉप कर लिया इसको। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं आज की recipe tinde ki sabji. तो tinde ki sabji बनाने के लिए हमें सामग्री हमने ले ली है। तो, तो चलिए सबसे पहले हम रख लेते हैं इसके ऊपर अंदर कुकर। कुकर में बनाएँगे क्योंकि tinde ki sabji थोड़ी हार्ड होती है, कुकर में अच्छी बन जाएगी। वैसे चाहें तो आप इसको कढ़ाई वगैरह में बना सकते हैं। तो देखिए कुकर में मैंने डाल दिया है ऑयल। ऑयल हमने यहाँ पर सरसों का यूज़ किया, आप चाहें तो यहाँ पर रिफाइंड का भी यूज़ कर सकते हैं। जो भी आप खाना है पसंद करते हैं घी घर के अंदर, उसी के अंदर आप बना सकते हैं। तो देखिए ऑयल हमारा अच्छा सा गर्म हो चुका है। और फ्रेंड्स, जो मेरे चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आप देख सकते हैं ऑयल भी हमारा अच्छा सा गर्म हो चुका है। तो अब इसमें हम डालेंगे सबसे पहले जीरा। तो जीरा हम यहाँ पर एक चम्मच के करीब डालेंगे, ज़्यादा नहीं है डालना नहीं, एक चम्मच हमने डाल दिया है। देखिए अच्छा सा गोल्डन होना स्टार्ट हो चुका है ये भी, क्योंकि पहले हमने ऑयल को अच्छा सा गर्म कर लिया था। तो आप देख सकते हैं ये भी अच्छा सा गर्म हो चुका है, भून चुका है। तो अब इसमें डाल देते हैं जो हमने प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची, लहसुन जिनको हमने अच्छा सा कट कर लिया था साथ ही में। तो ये देखिए, ये देखिए लहसुन भी साथ ही में डाल रहे हैं, आधा साबुत है आधा इसमें क्रश किया हुआ है। तो ये चीज़ें भी इसी के अंदर हम डाल देते हैं। इन सब चीज़ों को अच्छा सा भून लेंगे, दो से तीन मिनट तक हम इसको अच्छा सा फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि मैंने किस स्टेज पर क्या चीज़ की है। तो आप देख सकते हैं प्याज, टमाटर, हरी मिर्च हमारे अच्छे से भूनकर रेडी हो चुके हैं, एक पेस्ट से बन चुके हैं। अब इसमें डाल देते हैं मसाले। मसालों में सबसे पहले हम डाल देते हैं हल्दी पाउडर आधा टेबल स्पून, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, नमक स्वाद के अकॉर्डिंग, लाल मिर्ची एक पाउडर एक चम्मच और धनिया पाउडर एक चम्मच। अब इन सारी चीज़ों को अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं और इसका एक अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेते हैं, अच्छा सा फ्राई कर लेते हैं जब तक इसमें से ऑयल अलग ना होने जाए, जब तक हम इसको भूनते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं अच्छा सा इसमें भूनने भूनना स्टार्ट हो चुका है। और फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको recipe अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा और वीडियो में बने रहें। तो आप देख सकते हैं मसाला हमारा अच्छा सा भुन चुका है, ऑयल भी लगा चुका है इसके अंदर से। तो अब इसको हमें अच्छा सा मिक्स कर देते हैं। अभी तक इसमें मैंने पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया था, क्योंकि हमने टमाटर प्याज जो हमने पहले डाले थे उसी के अंदर हमारा ये मसाला भी पककर रेडी हो चुका है। तो अब अब इसमें डाल देते हैं हम टिंडे। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी हमारी ग्रेवी तैयार हो चुकी है। इसमें मैंने अब टिंडे डाल दिए हैं। तो वैसे तो हम कुकर के अंदर बना रहे हैं तो इसमें पानी की ज़रूरत नहीं है। अगर आप थोड़ा सा इसमें अगर ग्रेवी करना चाहते हैं, तरी करना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर बिल्कुल आधा कप चाय वाला पानी डालूँगी, जिससे क्या थोड़ी हमारी ग्रेवी भी बन जाएगी और tinde ki sabji जो है बहुत ही अच्छी सी बनकर रेडी होगी एकदम सॉफ्टनेस के साथ। क्योंकि tinde ki sabji है तो इसमें सीटी भी हमें दो से तीन लगानी पड़ेगी। तो तीन विसल के करीब मैं इसमें लगाऊँगी और इसको अच्छा सा हम बना लेंगे। तो देखिए मैंने सारे डाल दिए हैं, अब इसको अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं मसाले के अंदर और कुकर का लगा देते हैं ढक्कन और इसको विसल आने तक, तीन विसल आने तक इसको छोड़ देते हैं और ये हमारी tinde ki sabji बनकर रेडी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और वीडियो को स्टेज बाय स्टेज देखिएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स कितनी शानदार हमारी सब्जी बनकर रेडी हुई है, ग्रेवी और कलर, और देखिए कितना सुंदर कलर आ चुका हमारा। बस हमें इसमें विसल लगानी है तो इसको हम ढक्कन लगा के छोड़ देते हैं और दो से तीन सीटियाँ आने तक इसको पकाएंगे और बढ़िया हमारी tinde ki sabji बनकर रेडी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स अब देख सकते हैं मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ, बिल्कुल आधा कप के करीब पानी डाला है मैंने, ज़्यादा नहीं डाला है। तो आप चाहें तो पानी डाल सकते हैं, वरना स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि ये बगैर पानी के भी अच्छी सी बनकर रेडी हो जाएगी। ये मैंने इसलिए डाला है थोड़ा सा क्योंकि मुझे थोड़ी ग्रेवी चाहिए, इसलिए अगर आपको चाहिए तो डाल दीजिए, अगर नहीं चाहिए तो कोई बात नहीं, आप स्किप भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अब इसको हम ढक्कन लगा देते हैं और ढक्कन लगाकर इसको छोड़ देते हैं दो विसल तीन विसल आने तक। तो आप देख सकते हैं मैंने ढक्कन लगा दिया है और अब इसको दो तीन मिनट के लिए हम पका लेते हैं। अच्छा सा विसल आने तक सीटी लगा लेंगे, दो से तीन सीटी लगा ली हमने। अब आप देख सकते हैं सब्जी हमारी बिल्कुल सॉफ्टनेस के साथ तैयार हो चुकी है, एकदम बढ़िया, साथ में ग्रेवी भी है। तो ये देखिए कितनी शानदार हमारी सब्जी बनकर रेडी हो चुकी है। अब मैं इसे अलग बर्तन में सर्व कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया उनका बहुत बहुत धन्यवाद, और जिन्होंने नहीं किया उनसे फिर से रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आप देख सकते हैं कितनी शानदार सब्जी, हमारा कलर भी कितना सुंदर आया है, एकदम येलो कलर। तो बस अब इस सब्जी को हम अलग बर्तन में सर्व कर देते हैं और मिलते हैं एक ऐसी ही सिंपल सी और आसान सी recipe के साथ Laxmi kitchen. तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की tinde ki sabji की recipe आपको कैसी लगी। Thank you, bye bye.